अनेक उत्पादक मंडियों में नई सरसों की आपूर्ति शुरू हो गई है, जबकि व्यापारियों और मिलर्स की लिवाली सीमित है। न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP पर सरकारी एजेंसी द्वारा इसकी खरीद अभी आरंभ नहीं की गई है। चालू रबी सीजन के दौरान सरसों का बिजाई क्षेत्र उछलकर एक सौ दशमलव चार शून्य लाख हेक्टेयर के सर्वकालीन सर्वोच्च स्तर पर पहुंच गया है और कुछ एक इलाकों को छोड़कर शेष क्षेत्रों में फसल की हालत अच्छी बताई जा रही है। इसे देखते हुए विश्लेषकों का मानना है कि इस बार सरसों का उत्पादन एक नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच सकता है। अच्छी आवक एवं सीमित उठाव के कारण 9 से 15 फरवरी वाले सप्ताह के दौरान 42 प्रतिशत कंडीशन वाली सरसों का दाम दिल्ली में 50 रुपये तथा जयपुर में एक सौ पचहत्तर रुपये घटकर क्रमश पाँच हजार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल एवं पाँच हजार चार सौ पच्चीस से पाँच हजार चार सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया। लूज में सरसों का दाम तो इससे भी काफी नीचे रहा। उत्तर प्रदेश में सरसों का भाव हापुड़ मंडी में 25 रुपये नरम पड़कर पाँच हजार पाँच सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल तथा आगरा मंडी में 200 रुपये लुढ़ककर पाँच हजार सात सौ से पाँच हजार नौ सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया। गुजरात में सीमित कारोबार के बीच भाव स्थिर रहा, मगर हरियाणा की मंडियों में मिश्रित रुख देखा गया। वहां इसका दाम आदमपुर में एक सौ सत्ताईस रुपये, चरखी दादरी में एक सौ पच्चीस रुपये तथा सिरसा मंडी में एक सौ पचास रुपये नीचे गिर गया, मगर बरवाला में पचहत्तर रुपये एवं हिसार में दो सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़ गया। मध्य प्रदेश में भी सरसों के दाम में भारी गिरावट दर्ज की गई। वहां सरसों का भाव मुरैना मंडी में दो सौ पचास रुपये लुढ़ककर चार हजार आठ सौ से चार हजार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल, पोरसा में एक सौ पचहत्तर रुपये घटकर चार हजार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल तथा ग्वालियर मंडी में एक सौ रुपये गिरकर चार हजार आठ सौ से पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल रह गया। सबसे प्रमुख उत्पादक प्रांत राजस्थान में सरसों की कीमत कमजोर रही। वहां समीक्षाधीन सप्ताह के दौरान सरसों का डा अलवर मंडी में दो सौ रुपये लुढ़ककर पाँच हजार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया। इसी तरह खैरथल में भी भाव पचहत्तर रुपये नरम रहा, मगर बूंदी में एक सौ रुपये बढ़कर पाँच हजार तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल हो गया। सरसों का भाव नरम रहने से सरसों तेल के दाम में भी 10 से 20 रुपये प्रति 10 किलो की गिरावट आ गई। दिल्ली में एक्सपेलर का दाम 20 रुपये घटकर नौ सौ नब्बे रुपये प्रति 10 किलो रह गया, जबकि मुरैना में इतना ही गिरकर नौ सौ अस्सी रुपये पर आ गया। गंगानगर में कच्ची घानी सरसों तेल का दाम चालीस रुपये लुढ़ककर एक हजार दस रुपये तथा एक्सपेलर का भाव पच्चीस रुपये बढ़कर नौ सौ पचहत्तर रुपये प्रति दस किलो पर आ गया।
अन्य जगहों पर भी दाम कमजोर रहा। राष्ट्रीय स्तर पर प्रमुख उत्पादक राज्यों की महत्वपूर्ण मंडियों में सरसों की आवक 9 फरवरी को चार दशमलव शून्य शून्य लाख बोरी, 10 फरवरी को भी चार दशमलव शून्य शून्य लाख बोरी, 12 फरवरी को चार दशमलव सात पाँच लाख बोरी, 13 फरवरी को पाँच दशमलव शून्य शून्य लाख बोरी, चौदह फरवरी को चार दशमलव सात शून्य लाख बोरी एवं पंद्रह फरवरी को पाँच दशमलव शून्य शून्य लाख बोरी दर्ज की गई। Bureau report, market times TV.